तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? हमें उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 2022 मॉडल Honda SP 125 versus 2023 model Honda SP 125। तो दोस्तों आप देख सकते हैं साइड बाय साइड मैंने इस बाइकों को लगा दिया है और आज हम एक एक करके कंपैरिजन करेंगे, आपको एक एक करके डिफरेंट बताएंगे कि 2022 और 2023 में आपको क्या क्या डिफरेंट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप लोग भी 2023 और 2022 को लेकर कंफ्यूज है कौन सी मॉडल लेना चाहिए कौन सी मॉडल को नहीं लेना चाहिए, दोनों में आपको क्या अंतर देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग भी 2023 में SP 125 के ओल्ड और वर्सेस नए मॉडल को लेकर कंफ्यूज हैं कि किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए, तो आप लोग इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं Being Technozz। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे, मेहनत अच्छी लगे तो प्लीज अपनी तरफ एक लाइक जरूर दीजिएगा और चैनल पे आप नए हैं अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करके बगल में पड़े बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आप आगे वीडियो को मिस न कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और सबसे पहले चेंज की बात करते हैं जो कि इसके ग्राफिक्स में मिलती है और इसके कलर मिलता है। तो सबसे पहला जो चेंज मिलता है वो इसके कलर मिलता है। तो यहाँ पे देखिए ये जो ओल्ड मॉडल है ना, इसमें आपको जो इस कलर के साथ जो कलर मिलता था, इस ग्राफिक्स के साथ ये जो कलर मिलता था ये आपको ब्लैक कलर मिलती थी। लेकिन अगर आप लोग नए मॉडल में आते हैं तो यहाँ पे देखिए इस ग्राफिक के साथ इसमें आपको जो ये कलर मिलता है ना, ये आपको ब्लैक कलर नहीं मिलती है, ये इसका डार्क ब्लू कलर है, जिसे हम लोग नॉर्मली डार्क ब्लू कलर के नाम से बोल सकते हैं। तो डार्क ब्लू कलर में ये जो बाइक मिलती है ना, इसके नॉर्मल मॉडल से यानी कि इसके ओल्ड मॉडल से ज्यादा बेहतरीन लगती है। तो आप लोग बताना कि आप लोग को ब्लैक कलर की बॉडी ज्यादा अच्छी लग रही है या फिर ब्लू कलर वाली नई बॉडी अच्छी लग रही है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इसका जो अगला डिफरेंट मिलता है वो इसके ग्राफिक्स में मिलती है। तो यहाँ पे देखिए ये 2022 मॉडल SP 125 पे यहाँ देखिए ये जो ग्रे कलर वाला जो पार्ट है ना, यहाँ पे इसमें नीचे मिलता है और यहाँ पे देखिए जो इसमें आपको लाइम ग्रीन मिलता है, इसमें आपको इस टाइप में थोड़ा सा डिजाइन मिलता है। लेकिन अगर आप लोग 2023 मॉडल SP 125 में आते हैं तो यहाँ पे देखिए ये जो यहाँ पे आपको ग्रे कलर वाली बॉडी मिलती है ना, ये आपको नए मॉडल में ऊपर मिलती है और यहाँ पे देखिए इसका जो डिजाइन है ना वो पहले से चेंज हो चुका है। तो दोस्तों ये जो नया ग्राफिक्स है ना, ये मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा पुराने वाले से ज्यादा बेटर लग रहा है। तो आप लोग बताना कि ये नया वाला ग्राफिक्स अच्छा लग रहा है या फिर पहले वाली ग्राफिक्स ही ज्यादा अच्छी थी, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगला जो सबसे बड़ा डिफरेंस मिलता है वो इनके रियर टायर में मिलता है। तो यहाँ पे देखिए ये जो ओल्ड मॉडल SP 125 आती है, इसमें आपको जो रियर टायर मिलता है ना वो आपको मिलता है 80/100 का 18 इंच का ट्यूबलेस टायर मिलता था रियर टायर, जिसको लेके आप लोग बहुत ज्यादा लोग कहते हैं कंप्लेन करते थे कि भाई इसके रियर टायर को चौड़ा करो, रियर टायर को चौड़ा करो। तो अगर हम लोग इसके नए मॉडल की बात करते हैं SP 125 के 2023 मॉडल के बारे में, तो यहाँ पे देखिए अब फाइनली 2023 में होंडा ने SP 125 के रियर टायर को चौड़ा कर दिया है, क्योंकि यहाँ पे देखिए अब इसमें आपको 100/80 का 18 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलती है अलॉय व्हील के साथ। तो अब इसमें आपको जो नया मॉडल आता है ना, इसमें आपको जो ग्रिपिंग मिलेगी ना ये पुराने मॉडल से ज्यादा बेटर देखने को मिलती है और साथ ही साथ और ज्यादा इसमें आपको कंफर्ट राइड देखने को मिलती है, क्योंकि अगर आप लोग की बाइकों का जो रियर टायर होता है ना वो चौड़ा होता है तो जो ग्रिपिंग मिलती है ना वो ज्यादा बेटर देखने को मिल जाती है। और अगर हम अगले अंतर की बात करते हैं तो वो इनके एग्जॉस्ट में मिलता है। तो यहाँ पे देखिए ये इसका ओल्ड मॉडल है SP 125। तो यहाँ पे देखिए इसका जो एग्जॉस्ट मिलता है ना आपको थोड़ा सा मोटा एग्जॉस्ट मिलता है और यहाँ पे देखिए एग्जॉस्ट जो कवर मिलता है ना, यहाँ पे देखिए क्रोम वाला जो पार्ट है ना आपको छोटा सा मिलता है। लेकिन अगर आप लोग नए मॉडल SP 125 में आते हैं तो यहाँ पे देखिए इसका जो एग्जॉस्ट है ना पहले से पतला हो चुका है और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए इसका जो एग्जॉस्ट का लेंथ है ना वो भी पहले से छोटा हो चुका है और साथ ही साथ ये जो क्रोम वाला पार्ट है ना वो पूरा फ्रंट से लेके एंडिंग तक देखने को मिलता है, जो कि पुराने मॉडल से ज्यादा बेटर लगती है देखने में। तो आप लोग बताना कि जो नया एग्जॉस्ट है ना ये आप लोग को अच्छा लग रहा है या फिर आप लोग को ये पुराना वाला एग्जॉस्ट ही ज्यादा अच्छा लगता था, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इसका जो अगला बदलाव मिलता है उसकी बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए जो पुरानी वाली SP 125 आती थी इसके फ्यूल टैंक पे आप देख सकते हैं कोई स्टिकर देखने को नहीं मिलती है होंडा की तरफ से। लेकिन अगर आप लोग नए मॉडल SP 125 में आते हैं तो यहाँ पे देखिए इसमें आप देख सकते हैं E20 की स्टिकर देखने को मिल जाती है, यानी कि अब इसमें आपको इथेनॉल 20 वाला फीचर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अब आपकी जो बाइक है ना E20 वाले पेट्रोल से भी चलेगी, क्योंकि जो E20 वाला जो पेट्रोल आता है ना नॉर्मल पेट्रोल से थोड़ा सा सस्ता पड़ेगा। यानी कि 2022 में आपको फ्लेक्स फ्यूल टेक्नोलॉजी नहीं मिलती थी, लेकिन 2023 में अब आपको फ्लेक्स फ्यूल टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है। और अगर अगले बदलाव की बात करते हैं तो वो इनके इंजन में मिलता है। पहले BS6 engine मिलती थी 2022 में, लेकिन अगर आप लोग 2023 मॉडल में आते हैं तो यहाँ पे देखिए अब इसका जो इंजन है ना पहले से और ज्यादा रिफाइन हो चुका है और साथ ही साथ अब इसमें आपको BS6 phase 2 वाला इंजन देखने को मिलता है नए नॉर्म्स के तहत। और साथ ही साथ पुराने मॉडल में आपको OBD2 sensor देखने को नहीं मिलती थी, जो कि आपको नए मॉडल में OBD2 sensor देखने को मिलता है, जिसकी मदद से अगर आप लोग के बाइक में कोई प्रॉब्लम आती है या फिर इंजन में हीटिंग प्रॉब्लम है या फिर पोल्यूशन कितना दे रही है वो आप लोग OBD machine में लगा के चेक कर सकते हैं। 2022 में आपको OBD1 मिलता था, लेकिन 2023 में आपको OBD2 sensor देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ये तो सारे चेंजेस हो गए। और साथ ही साथ अगर हम प्राइस डिफरेंट की बात करते हैं तो ओल्ड मॉडल की जो प्राइस थी उससे 1200 रुपए इसकी प्राइस पहले से बढ़ चुकी है 2023 मॉडल में। तो दोस्तों अगर हम इसके लेटेस्ट प्राइस की बात करते हैं इसके नए मॉडल के बारे में, तो उससे आप लोग थोड़ा सा 1200 रुपए प्राइस कम कर लीजिएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि SP 125 में दो मॉडल मिलता है। पहला मिलता है ड्रम मॉडल, जिसकी एक्सट्रीम प्राइस निकल के आ रही है लेटेस्ट मॉडल की, वो निकल के आ रही है 84,957 रुपीज। इसकी जो ऑन रोड प्राइस पड़ेगी इसके ड्रम मॉडल की वो लगभग आपको पड़ेगा 1,05,000 से 1,06,000 के बीच में आपको न्यू मॉडल SP 125 का ड्रम मॉडल देखने को मिल जाएगा। और इसका जो डिश मॉडल आता है जो कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसकी जो एक्सट्रीम प्राइस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है 88,957 रुपीज। और इसकी जो ऑन रोड प्राइस पड़ेगी वो लगभग आपको पड़ेगा 1,10,000 से 1,10,500 रुपए में आपको ये मॉडल देखने को मिल जाती है SP 125 का डिश मॉडल। तो दोस्तों ये तो इनके प्राइस डिफरेंट की बात। अब बात करते हैं कि इन दोनों में आपको मेन मेन क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। पहला इसमें आपको नए स्टिकर मिल जाते हैं, दूसरा इसमें आपको BS6 engine नहीं मिलता है, BS6 phase 2 engine मिलता है, तीसरा इसमें आपको OBD2 sensor मिल जाता है, चौथा इसकी जो प्राइस है ना 1200 रुपए बढ़ चुकी है, पांचवा इसमें आपको नई ग्राफिक्स मिल जाती है, छठा इसमें आपको नया कलर मिल जाता है, सातवां इसमें आपको नई ग्राफिक्स मिल जाती है, आठवां इसमें आपको इसका जो रियर टायर है ना पहले से चौड़ा हो चुका है। अगला बदलाव इसमें आपको एग्जॉस्ट मिलता है ना पहले से और ज्यादा बेहतरीन हो चुकी है। तो दोस्तों जो मेन अपडेट मुझे लगा जो कि मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट था वो इसका रियर टायर था। तो दोस्तों ये थे दोनों बाइकों के अंतर जो कि मैंने आपको इस वीडियो में क्लियर कर दिया है। तो आप लोग बताना कि अब आप लोग को SP 125 का पुराना मॉडल लेना है या फिर नई मॉडल। तो दोस्तों ये थे दोनों बाइकों के कंपेरिजन जो कि मैंने आपको साइड बाय साइड करके दिखा दिया है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो अपनी तरफ से एक लाइक जरूर दीजिएगा।
और अगर आप लोगों को कोई डाउट है, कोई सवाल करना है तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करते हैं आप लोग कमेंट का रिप्लाई करने का। और अगर आप लोग को हमसे डायरेक्ट बात करें, हमसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर नीचे हमारे इंस्टाग्राम आईडी शो होगी, वहाँ से हमें डायरेक्ट फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने हल्का के हेलमेट यूज करते रहिएगा। तब तक के लिए मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।